नमस्कार दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है ये कीमियाई की जो ये हेयर ट्रिमर होता है, जिसे बहुत लोगों के पास इस समय ये अवेलेबल है, यानी घर घर में जो इसकी आवश्यकता पड़ती है हेयर कटिंग के लिए। तो ये क्या होता है, इसमें कुछ प्रॉब्लम आते हैं। इसमें प्रॉब्लम क्या आता है कि यहाँ पे ये कभी-कभी ये जाम हो जाते हैं और जाम होने का जो रीज़न होता है वो यहाँ पे हेयर का फंसना होता है। और दूसरी बात होता है कि मोटर भी किसी वजह से इसमें प्रॉब्लम हो जाते हैं या कभी चार्जिंग नहीं होती। ये सब बातों को आज की वीडियो में पूरा क्लियर करेंगे। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखेंगे, इसमें आपको दिखा दें, इसके वीडियो आपको बहुत काफ़ी मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ लोगों को प्रॉब्लम आ रहे थे कि नए नए हमारे जो ये मंगाया जाता है हेयर ट्रिमर, इसमें अचानक ये बंद हो जाता है। तो हम उसमें आपको बताएंगे सबसे पहले क्या चेक करना है। इसमें देखिए एक बैटरी होती है, इसे हम जूम करके और दिखाते हैं यहाँ पे। अब बैटरी क्या है, इसके इंटरनल लगी है, अभी हम खोल के उसे भी दिखाते हैं। अभी हम ऊपर से बता रहे हैं। ये देखिए मोटर है, और मोटर में ये जो आगे लगा हुआ है ये हेयर को कट करने के लिए काम में आता है। तो सबसे पहले हम क्या करें कि जब कभी ये प्रॉब्लम आए, ये बंद हो जाए या हमारा चार्जिंग ना हो, तो हम इस वीडियो में पूरा क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले इस मोटर को क्लियर करेंगे यहाँ से, यानी ये जो सप्लाई है पॉजिटिव की सप्लाई है और ये निगेटिव की, यानी ये हमारा प्लस है और ये माइनस है। अब ये जो प्लस और माइनस है, यहाँ से आप ये कोई भी 3.7 वोल्ट का एक बैटरी लेंगे, उसे आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि मोटर हमारा सही मूवमेंट कर रहा है कि नहीं। सबसे पहले देखिए मोटर को चेक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे ये पॉजिटिव है, प्लस की सप्लाई, और ये नेगेटिव सप्लाई है। आपको ये नेगेटिव वाली सप्लाई जो कि यहाँ एक स्विच के द्वारा मिल रही है, इसे आप यहाँ से किसी चिमटी से यहाँ पे डायरेक्ट करेंगे तो ये आपका चलने लगेगा अगर बैटरी चार्ज होगा ऐसे। देखिए तो ये कंडीशन हो गया कि ये सही है। और अगर ये ना चले तो यहाँ पे कुछ फंसा हुआ है, कोई बाल हेयर यहाँ पे अगर फंस गया है तो उसे यहाँ से ओपन कर लें। इसकी वीडियो के हैं तो ऐसे कई वीडियो आपको मिल जाएंगे जिसमें बताया गया है यहाँ से इसे खोल लें, यहाँ से इसे निकाल के और इसे जो है कैसे हम साफ़ करके और मशीन का ऑयल डाल के क्लियर करके आप लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम इस पीसीबी के बारे में बताएंगे जो कि यहाँ पे इसका जो ये बना हुआ है सिस्टम जिससे ये काम करता है और चार्ज करता है। तो यहाँ पे जो भी फॉल्ट है इसी के बारे में इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो ये तो हुआ पहला काम कि आपने यहाँ से इसे चेक कर लिया। और अगर बैटरी आपका यहाँ पे चार्ज नहीं है तो यहाँ से जब आप टच करेंगे इसको यहाँ पे तो ये मोटर मूवमेंट नहीं करेगा। तो उसके लिए भी क्या है कि मान लीजिए इसमें कुछ फंसा हुआ है और आप यहाँ से टच कर रहे हैं तो ये चल नहीं रहा है। तो यहाँ पे दो रीज़न है, या तो बैटरी डाउन या तो ये फंसा हुआ। अब उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे आपको मल्टीमीटर का सहारा लेना होगा या तो अलग बैटरी को आपको यहाँ पे जोड़ना पड़ेगा। वो बैटरी जोड़ने के लिए आप इसे यहाँ से ऐसे निकाल लें, इसे ओपन कर लें। अब ओपन करने के बाद कोई भी 3.7 वोल्ट का यहाँ पे प्लस जोड़ दें, यहाँ पे माइनस जोड़ दें, यानी हमारा मोबाइल की बैटरी से भी इसे आप चेक कर सकते हैं। और अगर मल्टीमीटर है तो आप यहाँ पे इसे जो है ऐसे डीसी वाले रेंज पे और आपको यहाँ पे ऐसे दिखा दें, ये निगेटिव, चाहे यहाँ स्विच से देखें, ये देखिए 4.1 वोल्ट दिखा रहा है। अब अगर यहाँ पे निगेटिव ना मिले तो यहाँ पे कंफर्म कर लें। कभी-कभी ये हो-, होता है कि ये जो निगेटिव है यहाँ जो अंदर से ट्रैक आया है यहाँ तक बर्न हो जाता है तो यहाँ पे नहीं पहुँचता, तो भी हमारा मोटर नहीं चलता। तो आप डायरेक्ट इसके बैटरी को यहाँ पे इस पॉइंट से और इस पॉइंट पे ऐसे चेक कर सकते हैं, ये 4.1 वोल्ट शो कर रहा है। अब यहाँ पे अगर बहुत कम वोल्टेज है तो भी हमारा मोटर नहीं चलेगा, यानी 2 वोल्ट होगा, 1.5 वोल्ट होगा तो भी बैटरी हमारी डाउन मानी जाएगी। उसके लिए एक और इसमें फार्मूला है कि यहाँ पर देखें ये डायरेक्ट इसको पॉजिटिव दिया गया है इस मोटर को बैटरी से, यानी बैटरी में दो पॉइंट है, एक है ये पॉजिटिव, एक है ये नेगेटिव। ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। इसमें 3.7 वोल्ट सेल लगे हुए हैं, जहाँ तक है अभी हम क्लियर करके दिखाते हैं। और ये इसका चार्जिंग सेक्शन है और यहाँ पे डीसी इन होता है। डीसी में यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस, यानी ये निगेटिव और ये पॉजिटिव सप्लाई यहाँ पे इन होती है इसके द्वारा। अब इसको हम देखते हैं इसके बैटरी को, यानी यहाँ से हम इसे खोल लेंगे। यहाँ पे दो पेंच लगे हुए हैं, यहाँ पर देखें ये स्क्रू दोनों हम खोलेंगे और खोल के जो है इसके नीचे लगी बैटरी के बारे में डिटेल से जानेंगे कि कितने वोल्ट की और कितने एम्पेयर की बैटरी यूज़ की गई है और ये कौन सी बैटरी है। वैसे लिथियम की बैटरी यूज़ की जाती है, लेकिन हम यहाँ पर देखते हैं इसे खोलकर।
अब इस तरीके से इस पीसीबी इस पीसीबी को उठाने के लिए यहाँ पे इस वायर को ओपन कर लें, जिससे यहाँ पे ये आसानी से घुमा सकें। अब ये जो बैटरी लगी हुई है ये लिथियम आयन की बैटरी है, जो कि यहाँ पे इसके नंबर भी दिए गए हैं, जो कि बैटरी का नंबर भी होता है, एम्पियर भी होता है और वोल्टेज भी होता है। जो स्टार्टिंग में है वो नंबर है, बीच में है एम्पियर है और लास्ट में है वोल्टेज। अब यहाँ पर देखें ये वोल्टेज 3.7 वोल्ट की बैटरी है। ये 2000 मिली एम्पियर, यानी यहाँ पे ये नंबर और ये जो है बीच में 2000 मिली एम्पियर लिखा हुआ है, ये 2 एम्पियर की बैटरी हुई, यानी 1000 मिली एम्पियर बराबर एक, एक एम्पियर होता है। तो मिली एम्पियर और एम्पियर में यही फार्मूला है, इसलिए यहाँ पे 2000 मिली एम्पियर लिखा है तो ये 2 एम्पियर की बैटरी हो गई हमारी। अब यहाँ पर देखें ये डिस्प्ले जो शो करता है, ये चार्जिंग के लिए आपका जब आप इसे बैटरी चार्ज करते हैं तो यहाँ पे ये शो करता है, और रनिंग में चलते समय भी बैटरी डाउन के लिए ये शो बताता है। लेकिन यहाँ पे ये जो 3 वोल्ट का पल्स आउट होता है जब हम ऑन करते हैं, अगर ये यहाँ पे नेगेटिव सप्लाई मिलेगी तो ये यहाँ पे पॉजिटिव, तो ये 3 वोल्ट जो है तुरंत आउट होके इस मॉसफेट को ऑन करेगा, इस आईसी को, जिससे यहाँ पे नेगेटिव सप्लाई मिलेगी तो हमारा मोटर चलेगा। अब अगर ये मोटर नहीं चलता है तो उस कंडीशन में आपको जो जो बताए हैं फर्स्ट और सेकंड, उसी के हिसाब से आप इसको चेक कर सकते हैं। और सबसे इजी ऑप्शन है कि अगर आपका ये मॉसफेट आईसी ख़राब है तो उसके लिए हम आगे आपको बताते हैं। इसमें इसके साथ एक एडाप्टर मिलते हैं। एडाप्टर जो होता है वो पाँच, पाँच वोल्ट यानी फाइव वोल्ट का एक एम्पियर का एडाप्टर होता है। यहाँ पे ये पाँच वोल्ट एक एम्पियर, एक हज़ार मिली एम्पियर बराबर एक एम्पियर। ये एडाप्टर में प्लस और माइनस की सप्लाई यहाँ से बन के यहाँ से इसमें जो है लगाया जाता है। इसमें उल्टा ना लगे इसके लिए यहाँ पर देखें ये जो है निशान बने हुए हैं, यानी एक साइड राउंड है, एक साइड एकदम सीधा है। तो ये यहाँ पर देखेंगे ये प्लस यानी जिस साइड राउंड है यहाँ पे ये प्लस होगा और इस साइड जहाँ पे ये सीधा है ये माइनस होगा, जैसा कि यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है। सबसे पहले अगर चार्जिंग ना हो तो यहाँ पे प्लस माइनस हम चेक कर सकते हैं। सबसे पहले चार्जर को चेक करने के लिए इसे हम मेंस में लगाते हैं और लगाने के बाद इसे हम डीसी के रेंज पे 20 वोल्ट के रेंज पे रखते हैं और यहाँ पे ये जो हमारा प्लस है यहाँ पे हम प्लस को लगाएंगे प्रॉब और यहाँ पे माइनस को लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे 5 वोल्ट हमारा शो हो रहा है, यानी ये एडाप्टर ओके है। अब चलिए यहाँ पर देखते हैं।
दूसरा बात हुआ, एडाप्टर हो गया हमारा, यहाँ पे प्लस माइनस मिलेगा। अब यहाँ पे हम सबसे पहले बैटरी को चेक करते हैं। बैटरी को चेक करेंगे तो निगेटिव यहाँ पे लगाएंगे, पॉजिटिव यहाँ पे लगाएंगे। अब ये जो है निगेटिव और पॉजिटिव यहाँ पे जो है फोर पॉइंट, यहाँ पर देखें डिस्प्ले में मल्टीमीटर के फोर पॉइंट वन वोल्ट शो हो रहा है। अब ये इंडिकेट कर रहा है कि हमारी बैटरी चार्ज है। अब यहाँ पर ध्यान ध्यान दें, यहाँ पे अगर ये बैटरी चार्ज है तो किसी कंडीशन में अगर ये मोटर ना चले तो मोटर ना चले तो यहाँ पे हमको क्या करना है, थोड़ा जूम करके आपको दिखा दें। ये देखें, ये जो मोटर की सप्लाई है ये ये पॉजिटिव है और ये निगेटिव है। अब ये पॉजिटिव डायरेक्ट बैटरी से जुड़ी है, निगेटिव सप्लाई यहाँ इस आईसी से मिलती है जो कि इसके इंटरनल मॉसफेट लगे हुए हैं, और ये एक स्विच की तरह काम करता है। अब ये निगेटिव सप्लाई इस स्विच को मिली है, कहाँ से? यहाँ से, यहाँ से निगेटिव सप्लाई मिली है, और ये निगेटिव सप्लाई यहाँ से जो है इस स्विच को, इस स्विच पे जो निगेटिव सप्लाई आती है यहाँ से सीधे इस पॉइंट पे जाएगी, यहाँ नीचे से। अक्सर यहाँ पे ये प्रॉब्लम आता है कि इसके इंटरनल जो ट्रैक आई आई है यहाँ से और यहाँ तक इसके पीछे, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम आता है कि वो ट्रैक ओपन हो जाता है लोड पड़ने की वजह से। तो कभी-कभी इतने कमज़ोर ट्रैक होते हैं कि यहाँ से अगर यहाँ निगेटिव सप्लाई नहीं आएगी तो यहाँ पे नहीं आएगी, यहाँ पे नहीं आएगी तो यहाँ पे जब ऑन करेंगे आप नहीं जाएगी, और यहाँ पे नहीं जाएगी तो यहाँ पे नहीं आएगा, और यहाँ पे अगर निगेटिव सप्लाई इस आईसी को नहीं मिलेगा तो ये काम नहीं करेगा। यानी पॉजिटिव सप्लाई इसको यहाँ से पॉजिटिव सप्लाई इसे डायरेक्ट यहाँ पर मिल गई है इस आईसी पे, निगेटिव को ऑन ऑफ करके यहाँ पर दिया गया है। अब बात आता है कि जब इसे निगेटिव सप्लाई मिलेगा तो आईसी ये वर्क करेगा, आईसी ये वर्क करेगा तो इस स्विच को ऑन करेगा, यानी इस आईसी को, और ये जब ऑन होगा तो ये निगेटिव सप्लाई हमारा यहाँ पे, ये निगेटिव सप्लाई ये, ये यहाँ पे जो है मिलेगा। तो ये पॉजिटिव पहले से ऑलरेडी मिल रहा है, निगेटिव बाद में इसके स्विच के द्वारा मिल जाएगा। अब अचानक किसी वजह से ये अगर फॉल्ट हो जाते हैं स्विच और ये इतना सेक्शन ओके है तो इसमें घबराने की बात नहीं है। आप एक काम कर सकते हैं, जो एक स्विच के रूप में काम करता है, इसे आप यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे पॉजिटिव जा रहा है, अब निगेटिव यहाँ से स्विच होता है। अब हमको ये क्या करना है, इस वायर को, ये जो ऑन ऑफ के लिए लगा हुआ है ये वायर, इसे यहाँ पे जो है ऐसे हमको ओपन कर लेना है ऐसे, और ओपन करने के बाद यहाँ पे ऐसे जो, जोड़ देना है।
यहाँ पे। अब ये समझ लीजिए ये मोटर का ही ट्रैक हो गया एक प्रकार से। अब इसको जोड़ के हम दिखाते हैं आपको। यहाँ पे अब ये क्या होगा कि जब ऐसे ऑन ऑफ करेंगे आप, ये देखिए अब ये, अब रही बात इसकी चार्जिंग की, चार्जिंग को हम इसके लीड को लगाकर दिखाते हैं। देखिए ये चार्जिंग हो रहा है। अब केवल ये सेक्शन काम नहीं कर रहा है, तो इसके लिए अब यहाँ पे ये जो वायर यहाँ पे लगा था, निगेटिव सप्लाई यहाँ आ रही थी, इसे मैंने कट कर दिया। अब यहाँ पे इसका काम ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे आप बैटरी चार्ज होगी और ये ऑन ऑफ करके चला सकते हैं। फिर बैटरी डाउन होगी तो यहाँ पे फुल बैटरी चार्जिंग का जो वोल्टेज है देखेंगे, ये निगेटिव है, मल्टीमीटर को ऑन कर लें, और ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव और निगेटिव, प्लस और माइनस 4.1 वोल्ट यानी 4.12 पे यहाँ पे फुल चार्जिंग हो जाती है बैटरी की। ये लिथियम आयन की बैटरी है जो कि 3.7 वोल्ट की अगर बैटरी रहेगी तो वहाँ पे 4.2 4.3 आसपास जो है ये फुल चार्ज हो जाता है। तो चार्जिंग सेक्शन यहाँ पे इतना काम करेगा। केवल इसके लिए ये जो प्रॉब्लम आता है, मोटर पे अधिक लोड पड़ने की वजह से यहाँ पे ये फॉल्ट आ जाता है। यहाँ पे क्या है कि ये पहचान करने के लिए देखें, जैसे आप इसे यहाँ पर जोड़ देते हैं, फॉल्ट को कैसे पता करें उसके लिए बताते हैं आपको। अब ये हमारा निगेटिव और पॉजिटिव यानी प्लस और माइनस हो गया। दिखा दें आपको, ये प्लस है और ये माइनस स्विच, मल्टीमीटर को देखें, ये निगेटिव सप्लाई। अब यहाँ पे निगेटिव सप्लाई अभी नहीं है, लेकिन जब स्विच को ऐसे ऑन करेंगे तो यहाँ पे निगेटिव सप्लाई आ जाएगी। लेकिन ये निगेटिव सप्लाई यहाँ पे पहुँचनी चाहिए मोटर पे, तभी चलेगा। तो मोटर पे नहीं आ रही है, उसके लिए क्या करेंगे, ये निगेटिव का प्रॉब यहाँ पे लगाएंगे और यहाँ पे जो है तीन वोल्ट हमको देखना है, थ्री वोल्ट आउट होना चाहिए जब ये स्विच यहाँ पे करेगा, यानी जब निगेटिव जाएगा। अब देख लीजिए ये नहीं आउट हो रहा है, तो यानी या तो ये शॉर्टिंग है तो इसे क्लियर करें, और या किसी कंडीशन में आपको इमरजेंसी में काम करना है तो जो तरीका बताए हैं इसे यहाँ से ओपन कर लें, यानी इस वायर को उठा दें। वैसे एक ऑप्शन स्विच के लिए और भी आता है जो आप अलग से मॉसफेट को लगा सकते हैं अगर ये आईसी बची होगी, क्योंकि ये आईसी इंटरनल एक स्विच की तरह काम करता है। यहाँ पर ऐसे अभी स्विच ऑन है, इसे ऑफ कर लेते हैं। और ये किस कंडीशन में करना है, जब यहाँ पे वोल्टेज आउट ना हो, यानी इसकी पिन ख़राब हो एक, या तो ये फॉल्ट हो, उस कंडीशन में ये काम करना है। अब ये आपका इसी तरीके से काम करेगा। तो यहाँ पर देखेंगे ये आईसी ये चार्जिंग के लिए हो गया। अगर चार्जिंग सेक्शन में भी फॉल्ट आता है तो अलग से पूरी पीसीबी आती है चार्जिंग के लिए, जो कि मोबाइल में यूज किया जाता है, उसे भी यहाँ पे आप इसके जगह पे लगा सकते हैं। और डायरेक्ट इसको स्विच से ये जो है निगेटिव और पॉजिटिव, यानी प्लस यहाँ से डायरेक्ट दे दें और निगेटिव का स्विच इसी तरीके से डायरेक्ट यहाँ पे कर लें, क्योंकि ये बैटरी से चलेगा जब लाइट नहीं रहेगी। और ये जो है मोटर अपने सप्लाई के अनुसार, यानी अपनी कैपेसिटी वोल्टेज के अनुसार इस बैटरी से डायरेक्ट कनेक्ट होता है। यानी 3.7 वोल्ट की बैटरी है तो मोटर भी उतने का है, तो इसे आप डायरेक्ट सप्लाई यहाँ पर दे, दे सकते हैं। इस कंडीशन में कि अगर ये हमारा आईसी अवेलेबल ना हो या किसी कंडीशन में कहीं पे अगर ऐसे जगह हो कि जहाँ पे हमारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट मिलने में असुविधा हो, तो आप इस तरीके से उसे चला सकते हैं। और ऑनलाइन यहाँ पे चार्जिंग के लिए 3.7 लिथियम आयन बैटरी के चार्ज के लिए अलग से एक पीसीबी मॉड्यूल आता है, जो कि इंटरनल आप लगा सकते हैं, यानी डिस्प्ले नहीं काम करेगा लेकिन चार्जिंग ऑटोमेटिक फुल होके बंद हो जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।